Hi friends, welcome to GOYAL KITCHEN RECIPE. आज हम बनाएंगे गारमा। ये अग्रवाल फैमिली में बनने वाली बहुत ही yammi और डिलीशियस रेसिपी है। ये बहुत ही खट्टी मीठी रेसिपी है, आप इसे एक बार बनाइए, सबको बहुत ही पसंद आएगी। आप एक बार इसे ट्राई कीजिए और कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखकर बताइए कि आपको हमारी रेसिपी कैसी लगी। पर उससे पहले आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिए। मैंने 250 ग्राम खोया, 20 ग्राम गरी बुरादा और थोड़ी सी चिरौंजी, और मैंने गरी बुरादा में थोड़ी सी इलायची पाउडर भी मिक्स कर दिया हुआ है। अब हमें खोवा को ग्रेट करना है। मैंने खोवा को घर पर मिल्क को बॉयल करके ही बनाया है और इसे बॉयल करने के बाद मैंने इसे थोड़ी देर के लिए फ्रिज में रख दिया है ताकि ये अच्छे से टाइट हो जाए। अब हम बनाते हैं शीरा, जिसके लिए मैंने 300 ग्राम शक्कर ली हुई है और मैंने आधा कप पानी लिया हुआ है। अब हम इसका शीरा बनाएंगे और हमें शीरा शक्कर घुलने तक और उसमें थोड़ा सा उबाल आने तक बनाना है। हमें इसे चाशनी वाला शीरा नहीं बनाना है। देखिए मैंने शीरा तैयार कर लिया है। अब गारमा बनाने के लिए मैं लूँगी दही। ये मैंने 500 ग्राम दही लिया हुआ है। अब हम इसे एक चलनी से अच्छे से छान लेंगे ताकि इसमें कोई लम्प ना हो। छानने के बाद ये एकदम स्मूथ पेस्ट बनके तैयार हो जाता है। हमें इसे ऐसे ही अच्छे से पूरा छानना है। आप एक बार इसे बनाएंगे, ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है। इसमें जो खट्टा मीठा स्वाद आता है जो बहुत ही अच्छा लगता है, क्योंकि दही खट्टा होता है और खोआ मीठा होता है, इसमें सीरा भी डलता है, इसीलिए इसका टेस्ट ही बहुत ही अलग होता है। आप एक बार इसे बनाकर देखिए। देखिए मैंने इसे पूरा छान लिया है। देखिए हमारा ये पेस्ट बनकर तैयार हो गया है। अब हम इसमें डालेंगे 250 ml milk और इसे हम इसी छन्नी के ऊपर डाल देंगे ताकि इसमें जो भी हमारा दही लगा हुआ है वो निकल जाए अच्छे से और ये थोड़ी सी क्लीन हो जाए। इसे बनाने के लिए मैंने ये सारे सामान को इकट्ठा कर लिया है। खोआ, गरी बुरादा, सीरा और चिरौंजी। अब मैंने जो दही को छान लिया था, अब हम इसमें सीरा ऐड करेंगे और इसे अच्छे से मिक्स करेंगे।
इन दोनों को मिक्स करने के बाद अब हम इसमें ऐड करेंगे ग्रेटेड खोआ और इसे भी हम पूरा ही डाल देंगे, अच्छे से मिक्स करेंगे। ये रेसिपी बहुत ही सिंपल है और बहुत ही टेस्टी है। अब इसे एक बार बनाइए और इसे बनाना बहुत ही आसान है, वेरी इजी सिंपल रेसिपी है। चलिए हमारा खोआ मिक्स हो गया है। अब हम इसमें डालेंगे चिरौंजी और गरी। इसे थोड़ा सा बचा लेंगे क्योंकि हमें इसे गार्निश के लिए भी रखना है। और जो मैंने डाला है इसे हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। हमारी रेसिपी बनकर तैयार है। I hope आपको हमारी ये रेसिपी पसंद आई होगी। तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखकर बताइए कि हमारी ये रेसिपी कैसी लगी। अब हम इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे सर्व करने के लिए। और जो मैंने गरी और चिरौंजी बचाई थी उसे हम इसके ऊपर गार्निश कर देंगे। हमारी गारमा सर्व करने के लिए रेडी है। अगर रेसिपी पसंद आई तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.